बाघ गणना 2022 करने में एक समस्या हर रेंज में आ रही है। यदि हमारी बीट में एक से अधिक ट्रांजिट लाइन है तो क्या करें? बीट समायोजन के बाद हमारी बीट की ट्रांजिट लाइन का कुछ हिस्सा किसी दूसरी बीट में जा रहा है तो क्या करें? ये हमारे सामने वन मंडल खंडवा सामान्य के वन परिक्षेत्र पुनासा के अंतर्गत बीट समायोजन के पहले बीट वाइज ट्रांजिट लाइन की लिस्ट है। बीट समायोजन के पहले वन परिक्षेत्र पुनासा में 36 बीट और सैंतीस ट्रांजिट लाइन थी, परंतु बीट समायोजन के बाद अभी वर्तमान में कुल 22 बीट और अभी भी ट्रांजिट लाइन सैंतीस ही हैं। हम परिक्षेत्र पुनासा के एक सब रेंज पुनासा सब रेंज का एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। पुनासा सब रेंज में बीट समायोजन के पहले पाँच बीट थी, पुनासा, उत्तर भवल्ला, दक्षिण भवल्ला, उत्तर टाकली, दक्षिण टाकली। और बीट समायोजन के बाद वर्तमान में चार बीट हैं, पुनासा, उत्तर भवल्ला, दक्षिण भवल्ला, उत्तर टाकली। कुल मिलाकर वर्तमान में ट्रांजिट लाइन पाँच है और बीट चार हैं। बाएं साइड की इमेज में बीट समायोजन के पहले की स्थिति है और दाएं साइड की इमेज में बीट समायोजन के बाद की स्थिति है। बीट पुनासा, दक्षिण भवल्ला, उत्तर भवल्ला की ट्रांजिट लाइन तो ठीक है, परंतु बीट उत्तर टाकली में दो ट्रांजिट लाइन है। पहली ट्रांजिट लाइन का कुछ हिस्सा एक सौ उनसाठ बीट उत्तर भवल्ला में जा रहा है और दूसरी ट्रांजिट लाइन का कुछ हिस्सा एक सौ इकसठ बीट दक्षिण भवल्ला में जा रहा है। इस प्रकार की समस्या प्रत्येक रेंज में आ रही है, तो इस समस्या का एक ही हल है। बीट उत्तर टाकली की दोनों ट्रांजिट लाइन हमें कैंसिल करना है और एक नई ट्रांजिट लाइन डालनी होगी। तो इस प्रकार बीट उत्तर टाकली के कक्ष क्रमांक 160 एवं एक सौ बासठ को शामिल करते हुए एक नई ट्रांजिट लाइन डालना पड़ेगी। किसी भी बीट में ट्रांजिट लाइन डालने का सबसे आसान तरीका है Google Earth app. Google Earth app की सहायता से आप कंप्यूटर सिस्टम की सहायता से किसी भी बीट में बड़ी आसानी से ट्रांजिट लाइन डाल सकते हैं, जैसा कि हम के एम एल फाइल बनाते हैं। एक बात का ध्यान रखें कि गूगल अर्थ की सहायता से मोबाइल के थ्रू हम नई ट्रांजिट लाइन क्रिएट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि मोबाइल में गूगल अर्थ ऐप के पूरे फंक्शन ओपन नहीं हो पाते हैं, इसलिए आपको कंप्यूटर सिस्टम की हेल्प लेनी पड़ेगी। ट्रांजिट लाइन कम से कम दो किलोमीटर की डालें। यदि आपकी रेंज में भी इस तरह की समस्या है तो जल्दी से आपकी रेंज के थ्रू नई ट्रांजिट लाइन क्रिएट कर इसकी जानकारी आगे भेजें, ताकि आपको बाद में परेशानी ना आए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।